हेलो गाइज, Hindi Bolegi channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है। यह तो आप लोग जानते ही होंगे कि स्प्रिंग को साइकिल, मोटरसाइकिल, ट्रेन, घड़ियों, कारों में और तरह-तरह के खिलौनों में और अन्य कई जगहों में इस्तेमाल किया जाता है। देखा जाए तो स्प्रिंग के बिना कई सारी चीज़ें बना पाना मुश्किल है। कहने का मतलब है कि स्प्रिंग का इस्तेमाल लगभग हर जगह होता है, लेकिन शायद ही कोई ये जानता होगा कि ये तरह-तरह के स्प्रिंग फैक्ट्रियों में कैसे बनाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको लाइव दिखाते हैं कि फैक्ट्रियों में स्प्रिंग कैसे बनाए जाते हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। स्प्रिंग बनाने के लिए सबसे पहले एक तार का बंडल चाहिए होता है जो अलग-अलग धातुओं से मिलकर बना हो सकता है और अलग-अलग मोटाई का भी हो सकता है। फिर एक मशीन के द्वारा बंडल को धीरे-धीरे खोलकर तार को एक रोड के ऊपर लपेट दिया जाता है और कोयल बना ली जाती है। फिर इस कोयल को जितनी लंबाई चाहिए होती है उसके हिसाब से काट लिया जाता है। फिर जो स्प्रिंग बनकर तैयार होते हैं उनके दोनों सिरों पर ग्राइंडर मारकर सभी स्प्रिंगों को गर्म तेल में डालकर कुछ देर के लिए गर्म किया जाता है। स्प्रिंगों को गर्म करने से उनमें हार्डनेस आती है और हार्डनेस की वजह से स्प्रिंग अपनी आकृति यानी शेप को रिगेन कर लेते हैं। मोटे, बड़े और भारी स्प्रिंग बनाने के लिए सबसे पहले लोहे की तार को भट्टी में डालकर गर्म किया जाता है और गर्म करने के बाद ही इसकी कोयल बनाई जाती है ताकि मोटी तार को रोलर पर आसानी से लपेटा जा सके। फिर इस कोयल से जितनी लंबाई चाहिए होती है उतनी लंबाई के स्प्रिंग काट लिए जाते हैं और फिर स्प्रिंगों को कुछ घंटों के लिए गर्म तेल में डाल दिया जाता है और बाद में एक भट्टी में भी गर्म किया जाता है, जिसकी वजह से स्प्रिंग और मजबूत बन जाते हैं और बड़ी-बड़ी भारी चीज़ों का भार भी झेल पाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।